हेलो फ्रेंद्स, वेलकम टो माई यूट्यूब चैनल, मैं हूं दिव्या शर्म दोस्तों, आज मैं आपको बताने जारी हूं साइटिका दर्थ का इलाज जो कि साइटिका की समस्या की जड़ पर काम करता है आज इस वीडियो में आपको बताया जाएगा कि आखिर साइटिका दर्थ होने का कारण क्या है इसकी इलावा साइटिका की समस्या में जिनको साइटिका की समस्या हो जाती है उनको कौन सी चीज खानी चाहिए, कौन सी नहीं खानी चाहिए ये चाहिank은 आपने कहीं से सुनी होगी या फिर खुद भी महसूस की होगी कि किसी इन्सान को तो साइटिका की समस्या होती है बैक पेन होता है कमर दर्द होता है तो किसी को एसा समस्या बिल्कुल नहीं होती तो दोस्तों जो साइटिका दर्द का कारण है उसे हम दो भागों में डिवाइट करते हैं 50% कारण कोई और 50% कारण कोई और है दोस्तों सबसे पहला कारण आपने सुना होगा कि शरीन में वात यानि वाई बढ़ने के कारण साइटिका की समस्य आ जाती है दर्म जो है वो कंप्रेस हो जाती है साइटिका की नस दब जाती है जिसके कारण पूरी टांग में दर्ध रहनी लगता है लेकिन इसके पहले का जो 50% कारण है वो है कब्ज जरा ये सोचिए जिन दिनों में आपको कमर दर्ध साइटिका दर्ध शुरू हुआ था क्या उन दिनों में आपको कमज की समस्या रहती थी, कांस्टिपेशन रहता था, आपका पेट अच्चे से साफ नहीं होता था तो ये कमज की समस्या के कारण ही सबसे पहले बैक पेन यानि कमर दर्ध शुरू होता है और ये दीरे-दीरे इसका इलाज नहीं किया जाए कमर दर्ध का, तो ये साइटिका के दर्ध में बदर जाता है दोस्तों ये साइटिका है क्या? हमारी रीड की हड़ी के अंदर वर्टीब्रा बने होते है नीचे वाले वर्टीब्रा में L1, L2, L3, L4, L5 इसमें अगर कोई भी प्राब्लम आ जाए, इन वर्टीब्रा में कोई भी प्राब्लम आ जाए तो हमें कमर दर्ध शुरू हो जाता है लिकिन L5 के बाद आता है S1 अगर ये S1 वाली नस दब जाए, S1 का मतलब है साइटिका नर्व और अगर ये दब जाए, तो पूरी टांग में दर्ध रहने लगता है खून और उक्सीजन की सप्लाई यहां अच्छे से नहीं हो पाती जिसके कारण चलने फिरने में दिक्कत आती है चेर से खड़े होने में समस्या आती है आप चेर से खड़े होते तो एक दम से सीधा नहीं हो सकते आपको ऐसे लगता है आपको बैंड होके खड़ा वना पड़ेगा फिर धीरे धीरे आपके शरीर में कून का सर्कूलेशन चलेगा टांग में बलड जाएगा फिर धीरे-धीरे आप चल सकेंगे वो भी बहुत painful तरीके से तो दोस्तों आज जो मैं आपको इलाज बताने जारे हूँ वो इस साइटिका की समस्या की जड़ पर काम करता है यानि कि पूरे तरीके से इलाज करेगा सबसे पहले इस इलाज को भी अपने तीन भागों में डिवाइड कर आपको ये चीज़ तो पता चली ही गई कि हमारे शरीर में वात और कबज के कारण ये समस्या आती है दोस्तों इलाज भी कुछ ऐसा ही होगा कि जो वात की समस्या को दूर कर सके हमारे शरीर में साइटिका की नर्व दबने के कारण जो स्वैलिंग और सूजना चुकी है एठना चुकी है वो भी दूर हो जाए और ये नस भी खुल जाए तो दोस्तों इलाज में सबसे पहले काम आपने क्या करना है अपनी बैक पर यानि की कमर पर और पूरी टांग पर मसाज करनी है अब मसाज के लिए कौन सा तेल लेना है आपने तिल का तेल लेना है उसके अंदर आपने आधा चमच 100 ग्राम तिल का तेल ले लीजिए आधा चमच इसके अंदर जैफल डाल लीजिए इस तेल से आपने अपनी कमर पर और पूरी टांग पर मसाज करनी है अगर हो सके तो मसाज के बाद आप अपनी बॉड़ी को स्टीम जरूर दे और स्पेशली बैक यानी कमर को स्टीम जरूर दे ताकि वहाँ आई एठन और जकड़ दूर हो जाए खिचाव जो आ रहा है नसो को खोलने का ही काम करता है यह बहुत ही सटीक है यह आयरवेद की एक ऐसी ओशदी है जो नसों को खोलने का ही काम करती है दभी हुई नस को सही करने का काम करती है यानि कि इस साइटिका के समस्या के जड़ पर ही काम करेगी आपने हार्शिंगार का नाम सुना होगा अगर आ आपने इसका इस्तुमाल गलत तरीके से किया होगा, तो मैं आज आपको बताने जारी, इसका इस्तुमाल का सही तरीका क्या है, आपने हार्शिंगार के 5 से 7 पत्ते लेने हैं, और उनकी अच्छी से चटनी बना लेनी है, अगर आप इसे काट रहे हैं, या फिर हलका हलका सा क्रश कर रहे हैं, तो इसका फाइदा सच में आपको नहीं होने वाला, तो दोस्तों आपने इसकी चटनी बनानी है, हार्शिंगार के पत्तों की सिरफ 5 से 7 की, और एक गिलास पानी में भिगो कर रख देनी है रात को, सुबेश पानी को आदा गिलास और डाल कर उबालना है, जब पानी एक गिलास रह जाए, तब आपने इसको हलका सा गुनगुना करना है, यानि हलका सा ठंडा करके चाय की तरह पीना है, ऐसा करने से साइटिका की दबी हुई नस, या फिर शरीर में कहीं भी दबी हुई नसों, वो ठीक हो जाती है, क्योंकि ये आयरवेद की ऐसी दवाई है, ऐसी ओशदी है, जो की दबी हुई नसों को खोलने का काम करती है, सूजन को दूर करती है, तो अब बात करते हैं साइटिका की तीसरे इलाज के बारे भी, दोस्तों, आपको ये चीज तो पता चल गई, कि कॉंस्टिपिशन यानि की कब्ज और वात के बढ़ने से शरीर में ये समस्य आ रही है, तो शरीर में से वात को दूर करने के लिए आपको एक इलाज और करना है, वो आपने शाम के टाइम करना है, लेकिन उसके लिए आपने सुभ है एक चीज करनी है, कि एक गिलास पानी के अदर एक चमच मेथी दाना भिगो कर रख दीजिए, इसके साथ आपने लेना है ऐलोवेरा, दोस्तों ऐलोवेरा का अभी कुछ नहीं करना, आप क्या करिए, जब शाम को 4-5 बजे के बीच में ये मेथी अच्छे से भीग जाए, इस मेथी दालने वाले पानी को उबाल लीजी और पानी को छान लीजी, इसकी अंदर आप 3-4 चमच अलोवेरा का जूस डाल देजी और इसे पी लेजिए चाए की तरह, ऐसा करने से शरीर में जितनी भी वात या निवाई बनी है, वो शरीर से बाहर हो जाएगी, दोस्तों वात की समस्या होने से 80 तरह के रोग हमें हो जाते हैं, चाहे वो जोइंट पेन हो, अर्थराइटिस हो, नी पेन हो, रुमेटेटिड अर्थराइटिस हो, या या साइटिका का पेन हो, वात को दूर करने के लिए मीथी दाना खाना बहुत अच्छा है, अगर आप अलोवेरा के साथ इसका इस्तमाल करते हैं, तो इसके फाइदे भी आपको ज़्यादा मिलेंगे, दोस्तों वात के रोगों को ठीक करना चाहते हूं, तो अपना खाने मालत तेल यानि कुकिंग ओयल पर ध्यान लखना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये वात से होने वाले समस्याई कभी भी ठीक नहीं हो सकते, तो कुकिंग ओयल, यानि कि खाना पकाने में जो तेल इस्तमाल किया जा रहा है, वो हमेशा ही सरसो के तेल का ही इस्तमाल कीजिए, दोस्तों, अब मैं आपको बताने जा रही हूँ कि कौन सी चीजे आपने साइटिका के दर्द में नहीं खानी, दोस्तों, आपने रात के टाइम खटी चीजे नहीं खानी, इसके इलावा जैसे अब सर्दियां चल रही है, और बाहर बादल आ जाते हैं, जैसे कि ठंड का मोसम जादा आ जाता है, कभी-कभी धूप बिल्कुल नहीं निकलती, बाहर बादल आ चुके हैं, चाहे सर्दी हो या गर्मी, फिर भी आपने खटी चीजे नहीं खानी, क्योंकि उस टाइम बाहर बादल हैं, आप खटी चीजे खाएंगे, तो शरीर में वात और वाई जादा बनने लगेगी, तो दोस्तों इस चीजे का जरूर ध्यान लगेगा, इसके इलावा आपने एनिमल प्रोटीन नहीं लेना, रिफाइंड वाली चीजों का इस्तमाल नहीं करना, जैसे की रिफाइंड ओयल का इस्तमाल नहीं करना, रिफाइंड चीनी का इस्तमाल नहीं करना, रिफाइंड नमक का इस्तमाल नहीं करना, ये चीजों का ध्यान डगकर आप इस समस्या को काफी हद तक दूर कर सकते हैं और अगर इसके साथ आप इन तीनों इलाज को यानि कि जो मैंने आपको मसाज ओयल बताया है हारशिंगार के यूज बताया है और ऐलोवेरा और मीथी का इस्तमाल बताया है इन तीनों चीजों का इस्तमाल करके आप साइटिका के दर्द को जड़ से खतम कर सकते हैं अगर आप सोचते हैं कि इसकी ऐलोपेथिक मैडिसिन ले ले लेते हैं और हमारा काम हो जाएगा तो ऐसा संभव नहीं है और बहुत सारे लोगों ने ये मैडिसिन लेकर भी कोई फाइदा नहीं लिया तो दोस्तों ये वीडियो यही तक थी आपने इस इलाज को एक से डेट महीने के लिए रेगुलर करना है और एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कभी भी इंडियन टॉयलेट का इस्तमाल नहीं करना जब तक आपको साइटिका पेन रहता है हमेशा ही वेस्टन टॉयलेट का इस्तमाल करना है पानी बैठ कर ही पीना है और जल्दी जल्दी नहीं चलना वाक जरूर करनी है पैदल जरूर कर चलना है लेकिन आपने भागना नहीं है दोस्तों ये वीडियो यही तक थी, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, तो लाइक जरूर करिएगा, और अपने फ्रेंज के साथ जरूर शेयर करिएगा, अगर आपके कोई भी सवाल हो, तो जरूर पूछिए, आपके हर एक सवाल का जवाब भी जरूर दिया मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए, stay healthy, always be happy, thank you for watching my video, okay